नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अगर आप रोहित शर्मा को एक बेहतरीन बल्लेबाज और कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों IPL 2020 का बीसवां मुकाबला और एक रोमांचक मुकाबला मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला गया। इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस ने राजस्थान रॉयल्स को सत्तावन रन से करारी हार दी है और इसी के साथ मुंबई इंडियंस अब फिर से अंक तालिका में पहले स्थान पर पहुंच गई है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। दोस्तों, मुंबई इंडियंस की तरफ से बल्लेबाजी करने आए रोहित शर्मा और क्विंटन डिकॉक दोनों ने ही मुंबई इंडियंस को बेहतरीन शुरुआत दिलाई और पहले विकेट के लिए उनचास रन जोड़े। लेकिन पांचवें ओवर में अपना पहला मैच खेल रहे कार्तिक त्यागी ने डिकॉक को आउट करके टीम को पहली सफलता दिलाई। इसके बाद रोहित शर्मा ने सूर्यकुमार यादव के साथ दूसरे विकेट के लिए और उनचालीस रन जोड़े, लेकिन दसवें ओवर में श्रेयस गोपाल ने अठासी रन के स्कोर पर लगातार दो गेंदों पर रोहित शर्मा और ईशान किशन को आउट करके मुंबई को दो बहुत बड़े झटके दिए। इसी के साथ 10 ओवर के बाद मुंबई इंडियंस का स्कोर 90 रन तीन विकेट के नुकसान पर रहा। इसके बाद मुंबई इंडियंस ने बारहवें ओवर में 100 का आंकड़ा भी पार कर लिया, लेकिन चौदहवें ओवर में 117 के स्कोर पर जोफ्रा आर्चर ने कृणाल पांड्या को आउट करके टीम को चौथी सफलता दिलाई। सोलहवें ओवर में सूर्यकुमार यादव ने 33 गेंदों में अपने इस सीजन का पहला अर्धशतक पूरा किया और हार्दिक पांड्या ने 19 गेंदों पर 30 रन नाबाद बनाए और उन दोनों ने मिलकर टीम को 190 के पार पहुंचाया और टीम का स्कोर 20 ओवर के बाद एक सौ तिरानवे रन चार विकेट के नुकसान पर बन गया। दोस्तों, इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी राजस्थान रॉयल्स की शुरुआत काफ़ी ख़राब रही और तीसरे ओवर में ही 12 के स्कोर पर उनके टॉप के तीन विकेट गिर चुके थे। ट्रेंट बोल्ट ने यशस्वी जायसवाल को जीरो, संजू सैमसन को भी जीरो पर चलता किया। वहीं जसप्रीत बुमराह ने स्मिथ को छः रन के विकेट पे आउट कर दिया। नौवें ओवर में टीम का स्कोर बयालीस रन पर था और महिपाल लोमरोर भी 11 रन बनाकर आउट हो गए। जॉस बटलर ने 44 गेंदों पर चार चौकों और पांच छक्कों की मदद से 70 रनों की धुआंधार पारी खेली, लेकिन चौदहवें ओवर में अट्ठानवे के स्कोर पर उनके आउट होने के राजस्थान रॉयल्स की सारी उम्मीदें खत्म सी हो गई थी। इसके बाद पंद्रहवें ओवर में 108 के स्कोर पर टॉम करन और फिर बुमराह के सोलहवें ओवर में 113 के स्कोर पर राहुल तेवतिया भी आउट हो गए और इसी के साथ राजस्थान रॉयल्स की भी उम्मीदें खत्म हो गई जीतने की। जोफ्रा आर्चर ने 11 गेंदों पर 24 रन बनाए, लेकिन टीम को एक तरफा हार से नहीं बचा सके और राजस्थान रॉयल्स की पूरी टीम मात्र 136 रन बनाकर ही ऑल आउट हो गई। दोस्तों, हम आपको बता दें कि इसी के साथ मुंबई इंडियंस की यह लगातार तीसरी जीत है और वो अब पॉइंट टेबल पे पहले स्थान पर पहुंच गए। अंक तालिका में खराब नेट रन रेट के कारण राजस्थान रॉयल्स सातवें स्थान पर पहुंच गई है। तो दोस्तों, आपको मुंबई इंडियंस की यह जीत कैसे लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।